नमस्कार आप देख रहे हैं श्रहर का सबसे लोगप्रिये चानल हिंद विहार आए नजर डालते हैं हेडलाइन्स पर फालगोने उच्छा पर शाम भक्त मंडल द्वारा आयूजित होगी दोदिविश इनिस्तान तोबा यात्रा महिलाओं द्वारा 56 भोक करक्रम के साथ साथ कॉलकता के कलाकारो दरा नित्तिनाटिका की होगी विश्रेस प्रस्तुती इरिक्षा का परिचालन शहर में कल रहेगा साथ बजे सुभा से चार बजे शाम तक बन प्रेमी का निकली बेवफा घर बुलाकर पिता से कराई प्रेमी की हत्या आईटी एक्ट के फरार अभ्यूक के घर की पुलिस ने की कुरकी आरोपी पर असलील फोटो और बीडियो वाइरल का है आरोग अब खबरे विस्तार से मंदिरोजक खाटूश्याम मंदिर भवन में भागलपूर में स्रिश्याम भक्त मंडल एवं स्रिश्याम भक्त मंडल न्यास के सन्युक तत्वाधान में 3 मार्च से 4 मार्च को फालगों ने उच्छब 2023 का आयोजिन किया जा रहा है वहीं 3 मार्च को प्रातर निशान सोबयात्र से कारिक्रम की शुरुवात होगी उसके बाद भागलपूर के भक्तों दोरा निसान समर्पन, नवगच्या के भक्तों के दोरा निसान समर्पन, गोड़ा के भक्तों के दोरा निसान समर्पन का कारिक्रम किया जाएगा। महासचिप सुरेशकुमार महता, सन्योजक निलेस कोठिवाल, कपील जैन, बालकृष्ण, इन्डिया किशन गोयल का के अलावे दर्जुनकारिकरता मौजुद थे और शमास की सभी हमारी महिला भग, पुरुस भग, बच्चे करीब 2100 के लगभग में निशान उठेगे और वो निशान पूरे भागलपूर की परक्रिमा करते हुए, तीन में ग्यारा बजे खाटुष्णी श्याम मंदिर में भवान को अरपन हो गे भागलपूर के मुझाहित पूर्थाना के सामने पुलिस पुदादीकारियों के दोरा इरिक्षा चालक गौतम के पिटाई, और उसके हाथ तोड़े जाने की बाद इरिक्षा चालक संग के दोरा कल पूरे भागलपूर में इरिक्षा चक्का जाम किया जा रहा है, पुरे शहर में आज माइकिंग करते वे इरिक्षा संग के अद्दक्ष विशाल कुमाड ने खुद इरिक्षा चालकों से अनुरोध करते वे कहा, कल पूरे भागलपूर में सुबर 7 बजे से संध्य 4 बजे तक इरिक्षा का परिचालन बंद किया जोएगा। वे उन्होंने कहा कि गलत तरीके से इरिक्षा चालकों पर पूलिस्या कारवाही की गई है। इवं गिरफतार ही है तो निर्देशुत किया गया। जिसका विरोध गुडिया के परिजुन कर रहे थे। इसी करव में गुडिया कुमारी ने अविशेक को अपने घर पर बुलाया। जिसके बाद अविशेक कुमार को हाथ एवं मुबांध कर बहादूर पूरस्तित ममोदा नदी के किनारे गडासा से गलारेत कर हत्या कर दी। इस कांड में दो लोगों की गिरफतारी की गई है जिसमें पुलिस ने मनुज सिंग और गुडिया कुमारी को गिरफतार किया है। साथी बारदात में उप्योग होने वाले हत्यार के रूप में गडासा को भी बरामत किया है। अग्यात लाश जिसको निर्मम तरीके से माला दिया गया है जलाकाट के मावजा नदी बहादुर पुर के साइड में वहाँ पर ठेग दिया गया है। कांट की गंभीता को देखते वे वरिय पुलीस अदिक्षक द्वारा एक तुरिक टीम का गठन किया गया और उसको निर्देशित किया गया कि कांट का अतिशिक उर्भेदन किया जाए और गिरफतारी की जाए। भागलपूर के नातनगर इलाके के बिहार हसनाबाद निवासी एक साल से फरार नामजद अवियुक्त हामिद अंसारी उर्फ हामिद रहिस के घर पर बुदवार दो पहर नातनगर पुलिस ने कुर्की जबती की कारवाई की है। बता दे कि फरार अभियुक्त पर इलाके के चंपा नगर मिर्गयास चक की रहने वाली महिला बैंक कर्मी ने महिला थाना में असलील फोटो और बीडियो वाइरल करने का आरोप लगाते वे आईटी एक्ट में केस दर्ज कराये था। पुर्व में पुलिस दोरा फरार अभियुक्त के घर पर आत्मस्रमर्पन करने को लेकर इस्तेहार भी चस्पा किया गया था। लेकिन आरोपी दोरा आत्मस्रमर पर नहीं करने पर नातनगर पुलिस ने कुर्की जबति की कारवाही की है। इस संबन में नातनगर धाना के परभारी थानेदार मुहम्मद महताफ खान ने बताया कि महिला थाना में दर्ज आईटी एक्ट के एक केस में फरार अभ्यूक्त के घर पर कुर्की जबती की कारवाही की गई है।